60 डेज बचे हैं, क्या ये इनफ है हमारी प्रिपरेशन के लिए? देखो 60 प्लस नंबर ले आना है, 150 प्लस नंबर बड़ा ही स्ट्रेटजी के साथ, बड़ा ही लॉजिकल वे में इस नंबर को स्कोर करके मुझे एक डेफिनेट सी सीट चाहिए एनआईटी में। ये जो दो महीने की जर्नी है इसको आपको चार से पांच महीने बनाना होगा। अब क्या ये कंप्लीट टाइम टेबल आप देखोगे, ये 22 नवंबर यानी कल से स्टार्ट है, 23 जनवरी तक। Hello everyone, welcome back to Rankers JEE. JEE 2024 बहुत ज्यादा करीब है। कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो दिन रात पढ़ाई कर रहे होंगे, कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो अभी भी बहुत ज्यादा सीरियस नहीं होंगे। ये वीडियो उन्हीं बच्चों के लिए है जो बहुत ज्यादा सीरियस नहीं है और उनके माइंड में एक सवाल है कि क्या दो महीने में मेरा JEE क्रैक हो सकता है। तो यार जवाब बहुत सिंपल सा है, नहीं। अगर आप उस बच्चों में लाई करते हो, उस कैटेगरी में लाई करते हो जिसने बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं की है, जो एकदम ही सीरियस नहीं रहे पूरे इलेवेंथ में, पूरे ट्वेल्थ में, पूरे ड्रॉप ईयर की जर्नी में, तो ये नामुमकिन है। लेकिन अगर आप उस बच्चे में लाई करते हो, मैं इसको नाम दूंगा कैटेगरी बी, जो सिर्फ और सिर्फ सीरियस थे, हाँ भाई थोड़ा बहुत काम भर का पढ़ाई करते थे, बहुत ज्यादा मजाक मस्ती नहीं किया, लेकिन हाँ एक मीडियोकर की तरह हमने काम किया है। मॉक अगर मैं दूं तो 100 नंबर आ जाता है सर, 90 नंबर आ जाता है, तो आपके लिए जवाब हाँ है। अगर आप इस दो महीने को जो आपके 60 डेज आ रहे हैं उसको आपने बहुत तरीके से यूटिलाइज किया और अपने आप से एक प्रॉमिस किया कि नहीं मैं एक एक सिंगल सेकेंड लाई करने जा रहा हूं, एक एक सिंगल सेकेंड यूटिलाइज करने जा रहा हूं अपने प्रिपरेशन के लिए, तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन हाँ है। अब बात समझने की कोशिश करते हैं यार, ये जो 60 डेज बचे हैं क्या ये इनफ है हमारी प्रिपरेशन के लिए? देखो डेफिनेटली अगर मैं आपसे कहूं कि आपको यहां पे एकदम रैंक स्कोर करना है, बहुत बड़ा रैंक होल्डर आप बनना चाह रहे हो, तो अगेन जवाब ना है। लेकिन अगर आपका ये विजन है कि नहीं यार मुझे 160 प्लस नंबर ले आना है, 150 प्लस नंबर बड़ा ही स्ट्रेटजी के साथ, बड़ा ही लॉजिकल वे में इस नंबर को स्कोर करके मुझे एक डेफिनेट सी सीट चाहिए एनआईटी में, तो डेफिनेटली आप इसे कर सकते हो। अब उसको करने के लिए आपको करना क्या होगा भाई, देखो सिंपल सी कहानी है यार। ये जो दो महीने की जर्नी है इसको आपको चार से पांच महीने बनाना होगा। अब कैसे बनेगा भाई, सपोज आप पढ़ाई करते हो दस घंटे और दस घंटे में आप सीरियस सिर्फ पांच घंटे और पांच घंटे आपके दिमाग में कुछ और चल रहा है, आप कहीं और खोए हो, किताब सामने खुली हुई लेकिन आपका दिमाग कहीं और है। ये सारी चीजें अवॉइड करके ये जो टेन आवर्स की प्रोडक्टिविटी है इसको मैक्सिमाइज करना पड़ेगा कि कितना ज्यादा से ज्यादा हम इसको यूज कर ले रहे हैं, कितने तेजी से हम सवाल को बना रहे हैं, कितना फोकस्ड होकर हम पढ़ाई कर रहे हैं। क्योंकि यार ये जो प्रीवियस जर्नी रही ये आपके लिए मायने बिल्कुल भी नहीं रखता है, लेकिन ये जो दो महीने लास्ट के हैं ये बहुत ज्यादा मायने रखता है।
अब आप ध्यान से समझने की कोशिश करना भाई इन दो महीने में हमें करना क्या है। देखो कोई भी स्ट्रेटजी वगैरह आपको फॉलो बिल्कुल भी नहीं करनी है। हर एक बच्चे का स्ट्रेटजी अपना खुद का होना चाहिए, क्योंकि आपसे बेहतर मेंटर आपका कोई भी नहीं हो सकता, क्योंकि नो वन नोज आपकी वीकनेस क्या है, नो वन नोज आपके अंदर क्या क्या पॉजिटिविटी है, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, वो आप ही डिसाइड कर सकते हो, आप ही जान सकते हो। तो आप अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग आप अपना चैलेंज लो कि भाई मुझे ये स्कोर लेके आना है, मुझे ये टारगेट करना है फर्स्ट अटेम्प्ट में, इस पे मेरा 98 पॉइंट समथिंग परसेंटाइल बन जाएगा, इस चीज के लिए मैं क्या कर सकता हूं। क्या मुझे रात में नींद आ जाती है तो मैं दिन में उठ के पढ़ूंगा, मुझे रात भर नींद नहीं आती तो मैं रात भर पढ़ूंगा, मैं सुबह आठ बजे उठूंगा। तो ये स्ट्रेटजी आपकी खुद की होनी चाहिए। लेकिन एक चीज मैटर करती है, ये जो 60 डेज है इसे आप कैसे यूटिलाइज करने जा रहे हो। तो इस जर्नी में मैं आपको हेल्प करने के लिए एक टाइम टेबल लेके आया हूं, एक कैलेंडर है जो कि आप साइबर कैफे पे जाओगे, प्रिंट करा के लाओगे और आप अपने स्टडी टेबल पे रख लोगे और डेली का डेली ये जो टास्क है आपके सामने इसे फिल किया करोगे, तभी जाके काम बनेगा। ये कंप्लीट टाइम टेबल आप देखोगे ये 22 नवंबर यानी कल से स्टार्ट है, 23 जनवरी तक, एग्जाम स्टार्ट होने के एक दिन पहले तक। अगर आप ध्यान से समझोगे यहाँ पे लिखा हुआ भाई 22 नवंबर वेडनेसडे, जैसे ये कल का दिन है, तो मैंने फिजिक्स में मान लो थ्री आवर्स पढ़ाई की तो थ्री आवर्स मैंने यहाँ फिल कर दिए। चैप्टर ने मानो इलेक्ट्रोस्टैट्स मैंने पढ़ा, भैया यहाँ पे मैं इलेक्ट्रोस्टैटिस्टिक्स लिख देता हूँ। केमिस्ट्री में भाई मैं टू आवर्स पढ़ाई किया, चैप्टर कौन कौन सा, मान लो ऑर्गेनिक में कुछ हमने पढ़ लिया है, ऑर्गेनिक का नाम लिख लिया, यहाँ पे भाई पी ब्लॉक पढ़ लिया है उसे हमने लिख लिया। तो इस तरीके से आप यहाँ पे काम कर सकते हो। मैथ्स में मान लो हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ा, यहाँ पे लिख दिया नंबर ऑफ आवर्स फोर। मिसलेनियस में क्या मैंने कोई मॉक दिया तो थ्री आवर्स का मॉक दिया, एक्टिविटी ने मैंने यहाँ मॉक टेस्ट लिख दिया। क्या मैंने रिवीजन किया, प्लस वन आवर करके मैं यहाँ पे रिवीजन कर दिया। तो इस तरीके से आप ध्यान से समझो, जब ये चीज आपके स्टडी टेबल पे रहेगी और आप इसे एक हफ्ते बाद देखोगे और जब आप ये पाओगे यहां जीरो, यहां जीरो, यहां एक, यहां एक, यहां एक, जीरो, एक, एक, और यहां एक्टिविटी में कुछ नहीं, कुछ नहीं, टाइम पास किया, टाइम पास किया है, तो आप खुद को जवाब नहीं दे पाओगे, कहोगे यार मैं कर क्या रहा हूं, मैं कर क्या रहा हूं भाई सात दिनों से। तो आप इस चीज को जब फील करते हो तो कहीं ना कहीं आप अपने आप को जवाब दोगे, आप अपने लिए रिस्पॉन्सिबल लोगे कि यार मेरा तो एक हफ्ता बीत गया, मैं कुछ नहीं कर पाया। इसी तरीके से जब आप ये टू मंथ का पूरा का पूरा कैलेंडर फिल करोगे, आपके पास एक विजन भी रहेगा कि यार मुझे आज रात में अपने से जवाब देना है सोने से पहले, सोने से पहले जब मैं ये कैलेंडर उठाऊंगा तो मैं क्या यहां पे फिल करूंगा। तो जब आपके मन में डर रहेगा कि मेरा सेल्फ असेसमेंट हो रहा है, तब जाके आप शायद और डिसिप्लिन्ड हो पाओगे।
और वैसे मैं यार एक बात बताना चाहूंगा, जो बच्चे डिसिप्लिन्ड है उनको इन सब चीजों की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, लेकिन जो बच्चे यार अपने राह से भटक चुके हैं उनको बिल्कुल जरूरत है इस कैलेंडर की। आज ही जाएं साइबर कैफे पे, 10-15 रुपए लगेगा प्रिंट कराने में, प्रिंट कराइए, अपने स्टडी टेबल पर रखिए, सोने से पहले खुद को जवाब दो कि मैं आज दिन भर क्या किया, उसे लिख के रखो, इस कैलेंडर को अपडेट करो। और मैं डेफिनेटली बता रहा हूं यार, 60 दिनों में आप ऐसा फील करोगे, कहोगे वाह यार ये तो पूरा का पूरा ब्रह्मास्त्र था मेरी स्टडी के लिए, क्योंकि ये जो चीज थी 23 जनवरी तक आपको इतना स्ट्रॉन्ग कर चुकी होगी, आपको इतना डिसिप्लिन में ला देगी, इससे ना सिर्फ आपका जनवरी अटेम्प्ट अच्छा होगा बल्कि अप्रैल अटेम्प्ट भी काफी ज्यादा अच्छे होने वाले हैं। तो ये वाला जो टाइम टेबल कैलेंडर है ये मैंने रख दिया है भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से डाउनलोड करो, जाके प्रिंट कराओ और कमेंट में जरूर बताना कि भाई कौन-कौन इसे प्रिंट करा लिया है। और प्रिंट कराने के बाद जब 1-2 हफ्ते हो जाए तो कभी भी जब आपका मन करे तो हमारे मेल पे आप इसे मेल कर सकते हो। मेल है J double E P R E P seven eight six at the rate Gmail dot com. Definitely ये जो कैलेंडर है आपकी प्रिपरेशन में काफी ज्यादा हेल्प करेगा और 2 महीने यार जो दिल से पढ़ाई कर लिया, मैं उसे गारंटी देता हूं उसका JEE में सिलेक्शन होके रहेगा। Thank you very much.